मित्रों, आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को शुरू से लेकर एकदम लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि आपको जो ज्ञान, जो इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है उसकी कोई कीमत नहीं और कोई दूसरा आपको कभी नहीं बताएगा। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि कच्चे प्याज को खाने से क्या होता है और यदि आप भी कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो इससे आपके पूरे शरीर को किस तरह के फायदे होते हैं, और साथ में कच्चे प्याज से जुड़े रहस्य के बारे में भयंकर खुलासा भी करेंगे और साथ ही यह भी बताएंगे कि कच्चा प्याज खाने का बेहतर तरीका क्या होता है। और अगर आप हमारे द्वारा बताए हुए महत्वपूर्ण जानकारी से प्याज का सही इस्तेमाल करने के तरीकों को अपनाते हैं, अपने डाइट में शामिल करते हैं, तो आपको शरीर में होने वाले कई समस्याओं से छुटकारा पाने के साथ बचने में भी मदद मिलेगा और और आप हमेशा कई बीमारियों से दूर रहोगे। अगर आप इसका फायदा नहीं ले पाते हैं तो आपको बाद में अफसोस हो सकता है। तो कृपया दोस्तों, कच्चे प्याज की इस जानकारी को जरूर जानें, क्योंकि कच्चे प्याज के पोषक तत्व की कमी से इतने भयंकर परिणाम को देखना मिल सकता है कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। इसलिए पूरी जानकारी जरूर लें, क्योंकि अधूरी जानकारी खतरनाक साबित होती है। और मित्रों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन करते हैं कि एक बार कमेंट बॉक्स में जय जय बजरंग बली, जय बागेश्वर धाम सरकार अवश्य लिखें, ताकि बागेश्वर धाम बालाजी की कृपा आपके ऊपर और हमारे ऊपर सदा बनी रहे और हमें और भी ऐसी प्राचीन आयुर्वेदिक वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। और यदि आपको वीडियो पसंद आती है, हमारी प्राचीन आयुर्वेदिक जानकारी पसंद आती है, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, यदि आप हमारी वीडियो को लाइक करते हो तो इससे हमारा कोई बेनिफिट्स नहीं होता है, बस हमारा मोटिवेशन आपको जाता है। और अगर आप हमारे वीडियो को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, हमें वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहता है। साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाने के साथ ही और नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखेगा, उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए नोटिफिकेशन जरूर दबाएं। मित्रों, प्याज हर घर में सबसे ज्यादा खाई जाने वाली सब्जियों में से एक है। खाना शाकाहारी या मांसाहारी, हर प्रकार के भोजन में प्याज इस्तेमाल किया जाता है। सब्जी में प्याज डालने से सब्जी का स्वाद तो बढ़ ही जाता है, पर प्याज को खाने से कई बेहतरीन फायदे भी होते हैं। खाने में तड़का लगाते समय प्याज डाला जाए और सलाद में इसकी जगह न हो तो खाने में बिल्कुल ही स्वाद ही नहीं आता। दोस्तों, प्याज काटते समय आंखों में पानी जरूर आता है, लेकिन इसे खाने से जो अनगिनत फायदे होते हैं उसका मुकाबला कोई नहीं।
खासकर गर्मियों में कहा जाता है कि प्याज खाने से लू नहीं लगती। आपको जानकर हैरानी होगी कि प्याज सिर्फ लू से नहीं बचती है, बल्कि डायबिटीज, कैंसर जैसी बीमारियों से बचाने में भी सक्षम है। इस वीडियो में हम प्याज के ऐसे ही तमाम आयुर्वेदिक गुणों के बारे में विस्तार से बताएंगे, साथ ही में खाने के तरीके भी बताएंगे और अंत में प्याज के नुकसान भी बताएंगे और कच्चे प्याज खाने के फायदे भी बताएंगे। मित्रों, अगर आप हार्ट से जुड़ी गंभीर समस्याओं के खतरे को कम करना चाहते हैं तो कच्चा प्याज जरूर खाएं। अपने सलाद में दूसरी सब्जियों के साथ ही प्याज को भरपूर मात्रा में शामिल करें, इससे आपको हार्ट अटैक नहीं आएगा। कई शोधों में बताया गया है कि हृदय से जुड़ी बीमारियां में प्याज बेहद फायदेमंद होता है। दरअसल प्याज आपके रक्त को पतला करता है और हार्ट अटैक आने का खतरा कम करता है। इसके अलावा प्याज ब्लड शुगर के खतरे को भी कम करता है। दोस्तों, प्याज में मौजूद सल्फर यौगिक ब्लड शुगर को कम करते हैं। इसके अलावा पुरानी से पुरानी पाचन प्रक्रिया संबंधित बीमारियों को भी कच्चा प्याज ठीक कर देता है और हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में जो आवश्यकता होती है वह कच्चे प्याज में बहुत ही अधिक मात्रा में पाया जाता है। कच्चे प्याज में फाइटोकेमिकल्स मौजूद होते हैं जो शरीर के अंदर विटामिन सी को बढ़ाने का काम करते हैं और एक स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली और आपको बैक्टीरिया वायरस संक्रमण के होने वाले कई बीमारियों से भी बचाती है। जब आप प्याज का सेवन करते हैं तो आपके शरीर में विटामिन सी की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत हो जाती है, क्योंकि विटामिन सी आपके प्रतिरक्षा प्रणाली को विषाक्त पदार्थों और विभिन्न प्रकार के सभी हानिकारक तथ्यों से बचाता है। दोस्तों, अन्य पदार्थ और बाहरी हानिकारक तत्व बीमारी का कारण बन सकते हैं। प्याज एक मजबूत प्रतिरक्षा बनाने में मदद करती है और पाचन तंत्र के लिए प्याज के औषधीय गुण हैं। यह पाचन तंत्र को बेहतर करता है और पके हुए प्याज में फाइबर की मात्रा अधिक होती है, जिससे एसिडिटी, गैस जैसी समस्याएं दूर होती हैं और कब्ज की समस्या आपको नहीं होगी। मित्रों, इससे आपका पाचन तंत्र सही प्रकार से काम करेगा। प्याज में पाया जाने वाला इस फाइबर को ओलिगोफोटोस कहा जाता है। यह आपके शरीर के अच्छे बैक्टीरिया को पनपने में मदद करता है ताकि आप ठीक से काम कर सकें। इतना ही नहीं, ओलिगो प्लूटो दस्त जैसी समस्या में भी काफी लाभदायक साबित हो सकता है। प्याज में पाए जाने वाले पाए तो कैंप यह सिगरेट से होने वाले दुष्प्रभाव असर को काफी हद तक कम कर सकते हैं। प्याज में प्राकृतिक प्रोबायोटिक्स भी होते हैं जो कब्ज को दूर करने में मदद कर सकते हैं। इसके अलावा या पेट में दर्द, पेट में कीड़े होने वाली जैसी समस्याओं से भी राहत दिला सकता है और डायबिटीज से भी बचाव करता है। कच्चे प्याज में क्रोमियम पाया जाता है जो शुगर को कंट्रोल करने के साथ ही ब्लड सर्कुलेशन को भी ठीक रखता है।
इससे आपकी मांसपेशियों और शरीर को धीरे धीरे ग्लूकोज मिलता रहता है और प्याज शरीर में ब्लड को जमने से रोकने का काम करता है, जिससे हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। दोस्तों, यह प्राकृतिक रूप से आपके खून को पतला करता है। इसके साथ ही डाइट में प्याज शामिल करने से शरीर का कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कंट्रोल में रहता है। दोस्तों, ज्यादातर लोगों को यह नहीं मालूम कि प्याज में एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं, जो आपको कैंसर से सुरक्षित रखने में मदद करते हैं। मित्रों, रोजाना कच्चा प्याज खाने से कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकने में मदद मिलती है और कई अध्ययनों में भी कैंसर के लिए कच्चे प्याज को फायदेमंद बताया गया है। और मित्रों, यदि आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है तो रोजाना एक कच्चा प्याज खाने की आदत डाल लें। इससे न सिर्फ ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा, बल्कि दिल से जुड़ी बीमारियों का खतरा भी कम होगा। सिर्फ एक प्याज में 25.3 मिलीग्राम कैल्शियम होता है। कैल्शियम मजबूत हड्डियों के लिए जरूरी है, इसलिए अपने सलाद में उपयोग करके आप बेहतर हड्डी स्वास्थ्य का निर्माण कर सकते हैं। और मित्रों, गर्मियों में आंखों में सूखापन आना बहुत आम है, लेकिन प्याज में मौजूद सेलेनियम विटामिन ई के उत्पादन में मदद करता है, जो बदले में इस दर्दनाक आंखों की समस्या से बचाए रखता है। और आपको बता दें कि वास्तव में आई ड्रॉप्स में प्याज के रस का अर्क भी मिलाया जाता है। शायद आप इस पर यकीन न करें, क्योंकि हम में से ज्यादातर लोग इसलिए कच्चा प्याज नहीं खाते क्योंकि इसे खाने से मुंह से बदबू आने लगती है। लेकिन सच्चाई यह है, प्याज आपके मुंह के स्वास्थ्य को बनाए रखने में मददगार है। इसमें विटामिन सी सामग्री इसके लिए जिम्मेदार है। और दोस्तों, यदि आपके पार्टनर को इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या है तो उन्हें हर रोज प्याज खाने को दें, क्योंकि इसमें मौजूद खास तत्व पुरुषों की इस समस्या को दूर करने में मदद करते हैं। यह पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाने में भी मदद करता है। दोस्तों, प्याज विटामिन ए, सी और के पाया जाता है और यह आपकी त्वचा के लिए आपको इन्हीं की जरूरत होती है। ये विटामिन न केवल आपको टैनिंग से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं, बल्कि आपको हानिकारक यूवी किरणों से भी बचाते हैं। और क्या आप जानते हैं कि अगर आप अपने फेस पैक में प्याज के रस को शामिल करते हैं तो यह आपको कोमल त्वचा देने के साथ ही मुंहासे से भी मुक्ति दिलाता है। दोस्तों, आयुर्वेदिक हेयर प्रोडक्ट बालों की ग्रोथ के लिए प्याज के रस का उपयोग करते हैं। इसके अलावा इसके जीवाणुरोधी गुणों के कारण प्याज आपकी स्कैल्प से रूसी और जूं को दूर रखने में मदद करता है।
मित्रों, प्याज में विटामिन सी एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है और हमारे घाव भरने में मदद करता है और कोलेजन उत्पादन को बढ़ावा देता है और मेटाबॉलिज्म में सहायक मस्तिष्क के कार्यों को बेहतर बनाने में मदद करता है। और दोस्तों, प्याज में फोलेट यानी विटामिन बी नाइन गर्भावस्था में महत्वपूर्ण है, यह नई कोशिकाओं के निर्माण में मदद करता है। इसमें पाया जाने वाला पोटेशियम रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है और हमारे हृदय स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है। और प्याज में मैंगनीज पाया जाता है जो हमारे हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण और हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। और प्याज में क्वेरसेटिन फ्लेवोनॉइड पाया जाता है जो सूजन को कम करने, एलर्जी के लक्षणों को नियंत्रित करने और हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में मदद करता है। प्याज में सल्फर यौगिक होता है और इनमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं जो संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। पाचन स्वास्थ्य को सुधारने में सहायक, अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ावा देते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि किन बीमारियों में प्याज बहुत ही उपयोगी माना गया है। दोस्तों, प्याज में मौजूद क्वेरसेटिन और सल्फर यौगिक हृदय की धमनियों को साफ रखते हैं, रक्तचाप को नियंत्रित करते हैं और खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करते हैं। आपको बता दें कि नियमित रूप से प्याज खाने से हृदयाघात और स्ट्रोक का खतरा कम हो सकता है। और प्याज के सल्फर यौगिक और फ्लेवोनॉइड्स रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। प्याज में कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, जिससे यह मधुमेह रोगियों के लिए उपयोगी होता है। दोस्तों, कच्चे प्याज का सेवन बालों के झड़ने को रोकने और बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए उपयोगी होता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं प्याज खाने का सही समय क्या होता है। दोस्तों, आप सुबह के समय कच्चे प्याज को सलाद के रूप में नाश्ते में शामिल करें। यह पाचन को सुधारता है और दिन की शुरुआत में ऊर्जा प्रदान करता है। और प्याज का रस पीना भी एक अच्छा विकल्प है, खासकर अगर आप बालों और त्वचा के लिए इसके लाभ चाहते हैं। और दोस्तों, सबसे जरूरी बात, प्याज में नेचुरल ब्लड थिनिंग गुण होते हैं। अगर आप रक्त पतला करने वाली दवाएं ले रहे हैं तो प्याज का अधिक सेवन करने से पहले डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों, क्या आपको पता है कि प्याज हड्डियों को मजबूत करने के लिए भी जाने जाते हैं? डाइट में शामिल करने से हड्डियां मजबूत होने में मदद मिलती है। उम्र बढ़ते समय हड्डियों का कमजोर होना आम बात है, लेकिन आप बढ़ती उम्र में ही हड्डियों को मजबूत रख सकते हैं कच्चे प्याज के सेवन से।
हड्डियों को खराब होने से बचाने में काफी मदद करती है। और जोड़ों के दर्द का इलाज प्याज के रस को सरसों के तेल में मिलाकर जोड़ों पर मालिश करने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। माना जाता है कि इस नुस्खे को दो महीने तक लगातार आजमाया जाए तो बहुत फायदा होता है। प्याज के रस और नमक का मिश्रण मसूढ़ों की सूजन और दांत दर्द को कम करता है। इसके अलावा प्याज के बीजों को सिरका में पीसकर दाद, खाज और खुजली में लगाने में भी शीघ्र आराम मिलता है। अगर आपको लंबे समय के लिए अपने आप को स्वस्थ रखना है तो आज ही अपनी डाइट में प्याज शामिल करें। प्याज में गुरुता नाम का तत्व पाया जाता है, जो एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट भी है, जो आंखों में होने वाली बीमारियों से बचाव करने में मदद करता है। आंखों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए विटामिन ई बहुत जरूरी होता है, जो प्याज में पाया जाता है। प्याज की मदद से आंखों को स्वस्थ रखने के सबसे आसान तरीका है। प्याज की मदद से आंखों को स्वस्थ रखने का सबसे आसान तरीका है कि हर बार आप खाना बनाते समय आप ही प्याज काटें। प्याज काटने से आंखों में पानी आता है, जिससे आग साफ हो जाती है और स्वस्थ भी हो जाती है। दोस्तों, घर की रसोई में रखे प्याज आपके बालों को झड़ने से रोकने के लिए भी काफी महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। प्याज का रस आपकी त्वचा के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। इसके लिए आप बालों पर प्याज का रस लगा लें और फिर इसके बाद शैम्पू से धो लें। सप्ताह में ऐसा एक से दो बार करने से बालों की जड़ों को मजबूती मिलती है। प्याज के रस की एक चम्मच नारियल के तेल की दो चम्मच मिक्स कर लें। आप चाहें तो उसके साथ एसेंशियल ऑयल की कुछ बूंदें मिला सकते हैं। एसेंशियल ऑयल को मिलाने से प्याज की गंध दूर हो जाती है। इसमें स्तर से सिर पर मसाज करें। मसाज करने के बाद इसे एक से दो घंटे तक रहने दें। बाद में गुनगुने पानी से इसे धो लें। इसका इस्तेमाल सप्ताह में एक या दो बार करने से बालों को मजबूती ज्यादा मिलती है और बालों का झड़ना बंद हो जाता है। बालों को झड़ने से रोकने के लिए प्याज का रस और प्याज का मास्क भी बहुत लाभदायक होता है। दो चम्मच प्याज और एक चम्मच शहद को मिलाकर बालों पर लगाने से बालों की अंदरूनी जड़ों को ज्यादा मजबूती मिलती है। इसको बालों पर 15 मिनट तक लगा रहने दें। इसके बाद बालों को शैम्पू कर लें। इसका इस्तेमाल सप्ताह में दो बार भी कर सकते हैं। तो आइए आपको बताते हैं कि प्याज खाने का बेहतर तरीका क्या है, या आपकी पसंद पर निर्भर करता है कि आप प्याज के क्या खाते हैं या फिर पकाकर खाते हैं। अगर कच्चे प्याज की बात करें तो इसमें उच्च मात्रा में ऑर्गेनिक सल्फर पाया जाता है, जिसके कई फायदे हैं।
प्याज के घोड़े की बाहरी परत में अधिक फ्लेवोनॉइड होता है, जिसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। इसलिए प्याज को काटते समय आप इस परत को कम से कम हटाएं या कई मामलों में आपके लिए भी फायदेमंद होता है। वहीं पके हुए प्याज में फाइबर और कार्बन की मात्रा पाई जाती है, जहां फाइबर पाचन तंत्र को बेहतर बनाने में मदद करता है और मस्तिष्क के विकास के लिए भी अच्छा है। यहां तक कि प्याज के अचार भी सेहत के लिहाज से फायदेमंद माना गया है। तो मित्रों, उम्मीद करता हूं आपको इस आयुर्वेदिक प्रसंग से जरूर बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। यह आयुर्वेदिक प्रसंग आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करें और साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस आयुर्वेदिक प्रसंग से कुछ सीखने को मिल सके। और बागेश्वर धाम बालाजी के सच्चे पर कमेंट बॉक्स में जय बागेश्वर धाम जय बालाजी महाराज अवश्य लिखें, ताकि बागेश्वर धाम बालाजी की कृपा सदा आपके ऊपर और हमारे ऊपर बनी रहे। और हमारे चैनल प्राचीन ज्ञान को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप प्राचीन जानकारी का लाभ प्राप्त कर सकें। और यदि आप किसी भी बीमारी की आयुर्वेदिक जानकारी चाहते हो तो आप हमारे मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हो। हम वहां आपको सभी प्रकार की जानकारी उपलब्ध करवाते हैं। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।